नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी Chana dal और उसके साथ गेहूं के आटे की फूली फूली हुई पूरियाँ। इसे आप नाश्ते में ले सकते हैं, लंच में, जब भी आपका मन चटपटा खाने का और साथ ही साथ हेल्दी भी, तो आप इसको ट्राई कीजिए, आपको काफ़ी पसंद आएगा और झटपट से भी बन जाता है। तो चलिए ये दोनों को हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बना लेंगे Chana dal. तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये ले लिए एक कप Chana dal, इसे मैंने भिगो के रख दिया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से भिग चुकी है ये। तो अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और इसके ऊपर मैंने कुकर रख दिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ तेल, करीब दो से तीन चम्मच। जैसे ही गर्म हो जाएगा आधी चम्मच जीरा और दो कटे हुए प्याज डाल दिए हैं। अब इसे हम भून लेंगे थोड़ा सा हल्का सा लाल होने तक, ज़्यादा बिल्कुल लाल नहीं करना है। देखिए हल्का सा हो चुका है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक बड़ा टमाटर कटा हुआ, छोटे तो आप दो डालें। एक बार मिलाकर हरी मिर्ची डाल देंगे तीन कटी हुई और इसे भी अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट तक। देखिए टमाटर सॉफ्ट हो जाए तो आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और मसालों को भी मैं अच्छे से मिलाएंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं मसाले। देखिए अब टमाटर को इस तरह से मैश करना है थोड़ा सा। अब ये Chana dal को डाल देना है और अच्छे से इसे हमें मिलाना है। तो यहाँ पर Chana dal को मैंने एक से दो घंटे तक भिगो के रख दिया था। एक कप मैंने ली है। अब इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक या फिर एक चम्मच नमक अच्छे से मिलाकर इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो कप पानी। तो देखिए पानी मैंने दो कप डाल दिया है, अच्छे से मिला लेंगे और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो से तीन सीटी आ चुकी है, प्रेशर भी अच्छे से ख़त्म हो चुका है और हमारी एकदम मज़ेदार वाली Chana dal तैयार है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे आधी चम्मच गरम मसाला या फिर किचन किंग मसाला, थोड़े से धनिया के पत्ते और अच्छे से इसे हम मिला लेंगे। तो लीजिए हमारी जो Chana dal है ना वो तो तैयार है। अब आप इसे पूरी के साथ खाएं या फिर आप खाएं इसे चावल के साथ, काफ़ी बढ़िया लगती है उसी के साथ भी। पर मैं आपको चलिए बता देती हूँ एकदम बढ़िया से ये गेहूं के आटे की फूली फूली हुई पूरियाँ। तो उसके लिए आपको एक बाउल ले लेना है और इसमें डालना है एक कप गेहूं का आटा। अब इसी के साथ आपको इसमें डालना है स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम डालेंगे इसके अंदर एक से दो चम्मच जितना तेल और अच्छे से इसे हम देखिए इस तरह से मिला लेंगे। तो देखिए मिलाने के बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है आधा कप पानी। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे। तो यहाँ पर आटा जो है ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, मीडियम आटा गूंद कर आपको तैयार करना है। और ये पूरियाँ तो बहुत ही मज़ेदार लगती है, पर अगर आपको पूरियाँ नहीं पसंद है तो आप इसे राइस के साथ खाएं तो भी आपको काफ़ी मज़ा आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो आटा है वो देखिए कुछ इस तरह से गूंद कर तैयार कर लिया है। ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए।
अब हल्का सा हम घी या फिर तेल लगाकर इसे चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं घी लगा रही हूँ, एक छोटी चम्मच जितना। आप चाहे तो तेल भी लगा सकते हैं। तो देखिए, घी लगाकर मैंने मसल लिया है। अब देखिए, मैं आपको बता देती हूँ मैंने किस कप से पानी लिया था। तो देखिए, इस साइज़ के कप से मैंने आधा कप पानी लिया था, उसमें से भी दो से तीन चम्मच जितना बच चुका है। अब इसे ढककर हम 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। तो यहाँ पर 10 से 15 मिनट हो चुकी है। तो चलिए अब आटे को देख लेते हैं और इसे एक बार हम फिर से इस तरह से मसल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मसल लिया है। अब छोटी छोटी लोइयाँ इसमें से निकाल लेंगे, जिस हिसाब से आप पूरी की साइज़ करना चाहते हैं। अगर आप बड़ी पूरी बनाते हो तो आप बड़ी लोई लें, छोटी बनाते हो तो आप छोटी भी ले सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। अब दोनों हाथ के बीच में से हम मसल लेंगे। इसी तरह से मैंने पूरियों की लोइयाँ बना ली है, आप देख सकते हैं। और पूरी तलने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तेल गरम करने रख दिया है। चलिए चेक कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हल्का सा आटा डाल के देखेंगे, अच्छे से ये सिक रहा है। इस तरह से हमारा तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। तो ये हमारा तेल गरम है। अब हम पूरियों को बेलना शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लोई ले ली है, हल्का सा तेल लगाकर। देखिए हल्का सा तेल लगा लेना है, थोड़ा सा बेलन पर भी लगा लेना है और ये पूरी को हमें बेल लेना है। तो यहाँ पर जो पूरी है ज़्यादा मोटी भी ना रखें और ज़्यादा पतली भी नहीं, मीडियम पूरी रखनी है आपको। इस तरह से उठाते जाएं और इसे बेल लें। तो आप देख सकते हैं मैंने पूरी को बेल लिया है एकदम बढ़िया। और देखिए ना ही ज़्यादा पतली है ना ही ज़्यादा मोटी है, इस तरह से होनी चाहिए पूरी। अब अपने हाथों को संभालते हुए तेल में डालेंगे पूरी को और करछी की मदद से इसके ऊपर हम इस तरह से तेल डालते जाएंगे। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी पूरी जो है फूल रही है। देखिए ऊपर से इस तरह से तेल डालते जाना है, एक साइड से फूल जाए तो इसे पलट ले। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी पूरी फूली है, बहुत ही बढ़िया लग रही है। देखिए इस तरह से गर्मा गर्म पूरी के साथ आप वो दाल खाएंगे ना, आपको काफ़ी मज़ा आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने ये सारी पूरियाँ हमारी तैयार कर लिया। देखिए सारी पूरियाँ कितनी बढ़िया फूल रही है। आप इसे ऐसे ही खाएं, थोड़ा सा प्याज और थोड़ा सा दाल के ऊपर नींबू डाल दें या फिर आप दही के साथ भी इसे ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लगती है। आप इसे सुबह के नाश्ते में लें या फिर आप इसे लंच में भी ले सकते हैं। इसे बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।